हेलो एवरीवन, इस लेक्चर में हम देखेंगे Cauchy Euler equation और Equi-dimensional equation, दोनों सेम है भाई। तो इस इक्वेशन ये मेरे पास nth order की है, तो इसके पास इस इक्वेशन का जो पहचान है वो कैसे पता चलेगा कि कोची यूलर है, तो जितने ऑर्डर का आपके पास डेरिवेटिव यहाँ पे रहेगा, ठीक है, जितने ऑर्डर का डेरिवेटिव है उतने ऑर्डर का ही आपके पास x की पावर में मल्टीप्लिकेशन आपके पास आएगी, राइट। तो ये nth order का था भाई, आप nth order का देख सकते हो, ये nth order का है और आपके पास जो x की पावर n है ये n minus one है, तो यहाँ पे x n minus one रहेगा, ठीक है। लेकिन हमारे सिलेबस में तो सेकंड ऑर्डर है, तो सेकंड ऑर्डर के लिए जो इक्वेशन होगी फॉर सेकंड ऑर्डर वो कुछ इस टाइप की होगी। तो a naught x square d square divide by d y d x square plus a one into x d y divide by d x plus a two into y that is equal to f of x, ठीक है। तो ये भाई आपकी स्टैंडर्ड इक्वेशन है। तो हमारे सिलेबस में सिर्फ सेकंड ऑर्डर की है, तो पहचान देखो भाई, सेकंड ऑर्डर का डेरिवेटिव है तो एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई है, फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव है तो एक्स के साथ मल्टीप्लाई है, जहाँ पे कोई डेरिवेटिव नहीं है तो कोई भी एक्स यहाँ पे नहीं है, ठीक है। तो अगर ऐसी इक्वेशन अगर आपको एग्जाम में आती है तो उसको आपने कैसे हैंडल करना है, ठीक है। तो यहाँ पे आपने जो हैंडल करना है वो ऐसे करना है कि x d y divide by d x जहाँ पे भी दिख रहा है उसको हम d के साथ रिप्लेस कर देंगे, क्लियर। जैसे ही x square into d square y divide by d x square है, इसको हम रिप्लेस कर देंगे d into d minus one, correct हो इतनी बात। और इस केस में जो d की वैल्यू होती है राजे वो होती है d divide by d z, ठीक है। और जो x होता है वो e की पावर z होता है, ठीक है। और यहाँ से z की वैल्यू अगर मैं बात करूँ वो क्या हो जाएगा, एल एन एक्स, ठीक है। तो भाई ये आपका इंपॉर्टेंट है। हम क्या करेंगे, जहाँ इस ये वाली जो जो टर्म है इसको हम ऐसे रिप्लेस कर देंगे। देखो ए नॉट इस पूरी की जगह पे लिख देंगे d into d minus one plus, हाँ जी, ए वन, इसको क्या लिख देंगे राजी, d लिख देंगे, ठीक है, d okay plus a two, ठीक है। और सभी के साथ y तो है ही आपका, तो y मेरा बाहर आ जाएगा, ठीक है। तो y मेरा बाहर आ जाएगा इक्वल टू, यहाँ पे x यहाँ पे लिखा होगा, x की जगह पे e की पावर z लिख देंगे, तो यहाँ पे मान लीजिए फंक्शन ऑफ z बन जाएगा, ठीक है। तो इसके बाद इसको हम डी स्क्वायर वाली फॉर्म में निकाल लेंगे, तो डी स्क्वायर माइनस डी, ठीक है, और साथ में ए नॉट भी आएगा भाई। तो आप ऐसा करिए, या मैं इसको क्वेश्चन की फॉर्म में आपको बता देता हूँ भाई। तो आपको सिंपल मैं ये चीज़ बताना जा रहा हूँ, जब इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो d square plus P d plus q ऐसी इक्वेशन बन जाएगी आपके पास, that is x of z, ठीक है। फिर इसका जो सोल्यूशन होगा आपका, solution is same as previous method, solution is same as previous method. बस डिफरेंस ये होगा, इसका जो आंसर आएगा वो इन टर्म ऑफ जेड आएगा, ठीक है, इन टर्म्स ऑफ जेड आपके पास आएगा, लेकिन लास्ट में आपने जो जेड है उसको रिप्लेस कर देना है एल एन ऑफ एक्स के साथ और आपको आपका आंसर मिल जाएगा, ठीक है। तो सी एफ और पी आई जो भी हमने इसका निकालना होगा सोल्यूशन के लिए, इसका कंप्लीट सोल्यूशन जो होगा y is equal to वो C F plus P I आएगा, ठीक है। सी एफ पी आई भी आपका इन टर्म्स ऑफ जेड आ जाएगा, ठीक है, इन टर्म्स ऑफ जेड। और जो सी एफ निकालने का मेथड है सेम रहेगा, पी आई निकालने का मेथड भी सेम रहेगा, ठीक है, लेकिन इन टर्म ऑफ जेड रहेगा, ठीक है। लास्ट में जेड को आप एक्स की फॉर्म में वैसे का वैसे कन्वर्ट कर दो, आपका एक्स और वाई की फॉर्म में आंसर आ जाएगा, ठीक है। कुछ एग्जाम्पल के साथ देखते हैं भाई। चलिए मान लीजिए मेरे पास ये क्वेश्चन है, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको d d minus one के साथ रिप्लेस किया, माइनस एक्स है इसको d के साथ किया, प्लस और y सबका क्या निकाल लिया राजी, कॉमन निकाल लिया, इक्वल टू जीरो, ठीक है। तो इसको कन्वर्ट करिए d square minus d minus x d plus one, माफ करिए यहाँ पे जो x है इसको भी हम d के साथ ही रिप्लेस कर देते हैं ना, ये होता है x d divide by d x, इसको ही हम d put करते हैं, राइट। तो यहाँ से x भी मेरा हट जाएगा, ठीक है, तो x मेरा यहाँ से नहीं आएगा, ठीक। चलिए तो ये इक्वेशन मेरे पास कुछ इस टाइप की बनेगी, ठीक है। Y that is equal to zero, तो क्या बनेगा d square minus two d plus one. तो भाई ये होमोजीनियस इक्वेशन है, means right hand side zero है, राइट हैंड साइड जीरो है तो इसका पी आई क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। इसका मतलब इसका जो कंप्लीट सोल्यूशन y होगा वो सी एफ ही होगा, ठीक है। पी आई तो मेरा जीरो है। चलिए तो सी एफ निकाल लेंगे भाई। सी एफ निकालने का मेथड क्या है, d square minus two d plus one equal to zero कर देंगे। तो बताइए क्या होगा, ये डी माइनस वन का ही है, स्क्वायर इक्वल टू जीरो, तो d की वैल्यू क्या आ जाएगी, वन और वन, करेक्ट हो इतनी बात। तो अब जब सी एफ लिखेंगे, ये थोड़ा सा ध्यान से देखना भाई, यहाँ पे फर्क आएगा, C of f equal to C one plus C two, यहाँ पे x लिखते थे, x की जगह पे क्या आएगा राजेश, z आएगा, ठीक है। ये बस डिफरेंस है, e की पावर m, m कितना है वन, तो z आ जाएगा, ठीक है। तो ये सी एफ आ गया, अगर ये सी एफ है यही मेरा कंप्लीट सोल्यूशन हो जाएगा, C one plus C two z into e की पावर z, ठीक है। लास्ट में आपने पुट कर देना भाई z is equal to L N x, ठीक है। तो y की वैल्यू क्या आ जाएगी, C one plus C two L N x, बाहर कितना लिखा है e की पावर एल एन एक्स, ठीक है। ये दोनों तो कैंसिल हो जाएंगे, तो y की वैल्यू कितनी आ जाएगी भाई, x मेरा ये रहा, x आ जाएगा, तो C one plus C two into L N x, right. और साथ में मल्टीप्लिकेशन किसका आ जाएगा, x का मल्टीप्लिकेशन आ जाएगा, ठीक है। कोई दिक्कत कोई कंफ्यूजन है तो बताइए भाई, ठीक है। तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग आपने इसको रीअरेंज कर लेना है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर टू देखिए भाई जल्दी से, ये जो एक्स स्क्वायर है डी एक्स और ये वाली फॉर्म है, इसको हम कन्वर्ट कर देंगे D into d minus one के साथ, साथ में y आ जाएगा। चलो इसको मैं कंप्लीट करके दिखा देता हूँ। फिर आप x और इस पूरी फॉर्म को d के साथ रिप्लेस कर देंगे, साथ में y पड़ा है, four y equal to zero, ठीक है। तो d square minus d y common लेंगे भाई, plus d minus four y मेरा कॉमन आ गया इक्वल टू जीरो, ठीक है। तो जे डी और जे डी कैंसिल हो गया, डी स्क्वायर माइनस फोर आपका बचेगा, y that is equal to zero. हाँ जी, तो डी स्क्वायर किसके इक्वल बचेगा, फोर, तो डी की वैल्यू आ गई एक टू एक माइनस टू। तो सी एफ क्या नहीं होगा, वही मेरा y होगा, because complete solution मेरा सी एफ क्यों होगा, क्योंकि राइट हैंड साइड जीरो है, तो इसका पी आई कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। क्लियर। तो चलिए भाई क्या बनेगा इसका, सी वन ई की पावर टू एक्स की जगह पे क्या लिखेंगे, z plus c two e की पावर माइनस टू जेड, ठीक है। अब बाउंड्री कंडीशन की बना भाई, जब मेरे पास y equal to zero है, सॉरी जब मेरे पास x zero है तो y भी जीरो है, लेकिन यहाँ पे तो z है, तो सबसे पहले हम z को खत्म करेंगे, ठीक है। तो z को कैसे खत्म करेंगे, z की जगह पे वैल्यू लिख देंगे क्या, बोलो एल एन एक्स, ठीक है। तो y किसके इक्वल आ जाएगा, सी वन ई की power two l n x plus c two e की power minus two l n x, ठीक है। तो नेक्स्ट स्टेप में हम क्या करेंगे, ये जो पावर है ये टू, ये अगले स्टेप में इसके ऊपर ले जाओ भाई, ठीक है, इसके ऊपर आ जाएगी पावर, ठीक है। तो ऐसे ही हम ये करेंगे, ये जो पावर है नेक्स्ट स्टेप में इसके ऊपर ले लेंगे, ठीक है। तो एल एन और ई तो क्या हो जाएंगे, कैंसिल हो जाएंगे, एल एन और ई कैंसिल हो जाएंगे, तो y की वैल्यू क्या बचेगी, c one x square plus c two divide by x square, ऐसा ही कुछ बचेगा भाई, ठीक है। तो अगर ऐसा ही कुछ बचेगा तो इस केस में मुझे एक चीज बताइए क्या होगा, y zero पे बाउंड्री कंडीशन क्या गिवन है भाई, y zero पे आपके पास y zero पे सॉरी x zero पे y zero है, ठीक है। तो यहाँ पे जीरो लिख लेंगे, ठीक है। तो zero is equal to c one into zero का स्क्वायर प्लस ये क्या बचा c two divide by zero, ठीक है। तो ये टर्म तो जीरो हो जाएगी राजी, तो zero is equal to c two one by zero क्या होता है, इन्फिनाइट, ठीक है। तो इस इक्वेलिटी को आइडेंटिफाई करने के लिए, प्रूव करने के लिए सी टू को क्या होना पड़ेगा, जीरो होना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे सी टू की वैल्यू कितनी आ जाएगी, जीरो आ जाएगी, ठीक है। तो सेकंड आपके पास क्या गिवन है, वाई वन पे one, y one equal to one है, ठीक है, means y one equal to one, जब एक्स वन है तो वाई कितना है वन, तो one is equal to c one plus c two, ठीक है। सी टू तो मेरा जीरो है, तो यहाँ से सी वन की वैल्यू किसके इक्वल आ गई भाई, one. ये मेरी स्टैंडर्ड इक्वेशन ए थी, ठीक है। सी वन और सी टू की जो वैल्यू आपके पास आई है इसको पुट कर देंगे इक्वेशन नंबर ए पे, ठीक है। तो y is equal to क्या आ जाएगा, सी वन वन है, x square plus c two तो क्या हो गया जीरो, तो y is equal to x square इस क्वेश्चन का क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। करेक्ट हो इतनी बात, तो इजी क्वेश्चन है भाई। तो बस आपने थोड़ा सा यही याद रखना है कि x की जगह पे z लेना है, ठीक है। तो सिंपल सा क्वेश्चन है, जो पहले हमने जो चीज़ें की थी वो सेम चीज़ें आपकी यहाँ पे यूज होने वाली हैं, ठीक है। इसमें भी हम क्या करेंगे, d d minus one minus three d plus three, बाहर आ जाएगा y equal to क्या कर देंगे, जीरो कर देंगे, ठीक है जी। सिंप्लीफाई कर लो, d square minus d minus three d plus three, बाहर आ जाएगा y बराबर है जीरो, तो क्या हो जाएगा d square minus four d plus three y equal to zero. P I तो जीरो है तो उसका सी एफ क्या हो जाएगा भाई, डी स्क्वायर, इसके फैक्टर बना लो भाई, three d minus d plus three equal to zero, तो d minus three और d minus one इसके दो फैक्टर बन जाएंगे, तो d की वैल्यू एक वन आ गई, एक क्या आ गई थ्री आ गई, ठीक है। तो C of f which is equal to y that is equal to c one e की power z plus c two e की पावर थ्री जेड। कोई कंफ्यूजन कोई दिक्कत है तो बताइए भाई। कोई बाउंड्री कंडीशन इसमें गिवन है? बिल्कुल गिवन है। मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ y one equal to zero और y dash one equal to two, sorry minus two. चलिए ऊपर ही कर लेते हैं। जब मेरे पास y one equal to zero है, ठीक है, ये मेरे पास स्टैंडर्ड इक्वेशन ए बन गया, राइट। आप मुझे एक चीज़ बताइए, y x की वैल्यू जब वन है, y मेरा जीरो है, तो y की वैल्यू जीरो पुट करो, x की वैल्यू, सॉरी सबसे पहले हम इसको यार l x की फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे, ठीक है, क्योंकि बाउंड्री कंडीशन मेरा x की फॉर्म में गिवन है, राइट। चलिए इसको x की फॉर्म में कन्वर्ट करिए, z को क्या पुट कर देंगे एल एन एक्स, ठीक है। तो y is equal to c one e की power l n x plus c two e की power three l n x. तो अगले स्टेप में लिख लेना भाई, आपने यहाँ पे चेंज नहीं करना, अगले स्टेप पे लिखिए, ये थ्री को हटा देंगे और थ्री हटने के बाद क्या हो जाएगा आपका, बोलो जल्दी से, जैसे ही ये थ्री हटेगा तो ये पावर में चला जाएगा, ठीक है। अगले स्टेप में यहाँ पे थ्री कर देंगे, ठीक है। फिर क्या हो जाएगा, जे टर्म और जे टर्म कैंसिल हो जाएगी, तो y किसके इक्वल आ जाएगा, c one x plus c two into x cube. ये मेरे पास स्टैंडर्ड इक्वेशन वन बन जाएगी, ठीक है। तो चलिए पहली बाउंड्री कंडीशन क्या गिवन थी आपकी, y one zero, y one पे इसकी वैल्यू जीरो है, तो चलो zero c one plus c two, ये इक्वेशन ए बन गया। ऐसे ही अब सेकंड क्या गिवन है, इसके derivative one equal to zero, ठीक है। तो इसको हम ऊपर करते हैं भाई, Y की वैल्यू क्या आ गई थी, y आ गया था c one, y is equal to c one x plus c two x cube, ठीक है। और हमने लास्ट पे वैल्यू निकाल ली c one plus c two equal to क्या है भाई, जीरो। ये मेरी ए इक्वेशन बन गई है, ठीक है। चलिए अब मैं इसका डेरिवेटिव कर देता हूँ, तो ये बनेगा c one plus three x square c two, ठीक है। अब इसमें कंडीशन पुट करो, जब x is equal to one है, y dash की वैल्यू उस टाइम कितनी है, माइनस टू, ठीक है। यहाँ पे पुट करो minus two is equal to c one plus three one का स्क्वायर सी टू, तो यहाँ पे क्या हो गया भाई, c one plus three c two equal to minus two. एक कंडीशन मेरे पास ये आई है, c one c two equal to क्या है, जीरो, दोनों को माइनस कर दो भाई, ये चीज़ हट जाएगी, कितना बचेगा two c two that is equal to minus two. C two की वैल्यू किसके इक्वल आ जाएगी, माइनस वन। इसका मतलब अगर सी टू माइनस वन है तो इसका मतलब सी वन किसके इक्वल होगा जी, वन के इक्वल आ जाएगा, ठीक है। इसको हम ये जो y वाली वैल्यू है इस पर रख देंगे, ठीक है। तो y की वैल्यू क्या आ जाएगी, सी वन है वन और सी टू कितना भाई, माइनस वन, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा that is x minus x cube, correct हो इतनी बात। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं भाई। तो प्रैक्टिस करनी है भाई हर एक क्वेश्चन की, ठीक है। ये इलेक्ट्रिकल में आया हुआ क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर। चलिए इसको क्या लिखेंगे, d d minus one plus d minus one, ठीक है। तो y मेरा कॉमन आ जाएगा that is equal to zero, ठीक है। तो d square minus d plus d minus one, y that is equal to zero, d के साथ d cancel हो जाएगा, तो डी स्क्वायर माइनस वन को जीरो रखेंगे फॉर सी एफ, तो d की वैल्यू कितनी आ जाएगी, प्लस माइनस वन। तो यहाँ पे y मेरे पास कितना आ जाएगा, सी वन ई की power z plus c two e की पावर माइनस z। z को क्या पुट कर देंगे आज, एल एन ऑफ x। तो y किसके इक्वल आ जाएगा, सी वन ई की power l n x plus c two e की power minus l n x. तो आपको क्लियर है भाई, ये जो माइनस है वो क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा और ऊपर चला जाएगा, ठीक है, माइनस वन, ठीक है। जे और जे चीज कैंसिल हो जाएगी, तो y की वैल्यू किसके इक्वल आ जाएगी, बोलो जल्दी से, y is equal to c one x plus c two by x, correct हो इतनी बात। तो जे मेरे पास भाई y की वैल्यू आ जाएगी, ठीक है, c one x plus c two by x, correct हुई इतनी बात। अब ये जो ऑप्शन है, ऑप्शन मेरे पास ये चार ऑप्शन गिवन है, कोई भी बाउंड्री कंडीशन नहीं गिवन है, ठीक है। तो इस केस में भाई आपने क्या करना है, आपने जस्ट सी वन और सी टू की वैल्यू इस साइड से अज्यूम कर लेनी है सो that आपकी ऑप्शन मैच कर जाए, ठीक है। तो सबसे पहले देखो कोई एक्स वाली टर्म है इसके अंदर, कोई भी x वाली टर्म आप देख सकते हो नहीं है, ठीक है। तो x वाली टर्म यहाँ पे यहाँ पे e की पावर x है, एक्स स्क्वायर है, वन बाई एक्स है, ये क्या है एल एन ऑफ एक्स है, ठीक है। और अगर मैं वन बाई एक्स की बात करूँ, देखो one by x one by x की टर्म इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, इसमें है, और एल एन एक्स, ठीक है, क्योंकि एल एन एक्स तो पॉसिबल ही नहीं है ना किसी किसी हिसाब से, ना एक्स स्क्वायर पॉसिबल है ना ई की पावर एक्स पॉसिबल है। इसका मतलब इसका जो आंसर होगा वो ऑप्शन सी हो सी हो जाएगा, ठीक है। इसका मतलब यहाँ पे सी वन की वैल्यू जीरो रही होगी और सी टू की वैल्यू कितनी रही होगी वन, ठीक है, तभी तो मेरा वाई किसके इक्वल हो जाएगा वन बाई एक्स। करेक्ट हुई इतनी बात। तो इस टाइप के भी क्वेश्चन भाई आपको मिल जाते हैं। समझे भाई बात, कोई कंफ्यूजन कोई डाउट है तो बताइए भाई। चलिए तो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखते हैं भाई। Question number fifth question number fifth में क्या है भाई, आपके पास सेम इक्वेशन एक गिवन है और आपने इसका सोल्यूशन निकालना है, ठीक है। तो d d minus one minus d minus three, ठीक है, that is equal to zero. यहाँ पे y भी आ जाएगा भाई, तो d square minus d minus d minus three y that is equal to zero. तो क्या हो जाएगा, d square minus two d minus three equal to zero निकाल देंगे फॉर सी एफ। तो डी स्क्वायर माइनस, हाँ जी क्या होगा यहाँ पे, क्या होगा भाई, सो that आपका आंसर आपका मैच कर जाए, माइनस टू डी चाहिए ना, तो यहाँ पे आ जाएगा minus three d plus d minus three equal to zero. तो फैक्टर बनाने वही आपको आने चाहिए, ऐसा ना हो कि फैक्टर बनाने ही ना आपको आई, that is equal to zero. तो डी की वैल्यू एक माइनस वन आ गई, एक प्लस थ्री आ गई, ठीक है। तो y की वैल्यू क्या आ जाएगी, सी वन ई की power minus z plus c two e की पावर थ्री जेड। तो नेक्स्ट स्टेप में हम क्या करेंगे, इसका एल एन एक्स जेड को पुट कर देंगे l n of x, clear. तो y की वैल्यू क्या आ जाएगी, बोलो सी वन ई की power minus l n x plus c two e की power three l n x, ठीक है। ये थ्री क्या हो जाएगा, इसकी पावर में हो जाएगा, ये माइनस भी क्या हो जाएगा, इसकी पावर में हो जाएगा, ठीक है। सी वन ई की पावर एल एन एक्स की power minus one, c two e की power l n x cube, ये हो जाएगा कैंसल। तो y की वैल्यू क्या आ जाएगी, c one by x plus x cube c two, ये मेरे पास भाई आंसर आ जाएगा। क्लियर है भाई पॉइंट? तो ये मेरे पास भाई आंसर हो जाएगा। क्लियर? I hope अगर कोची यूलर का क्वेश्चन आता है एग्जाम में आप इजीली उसको कर पाओगे, ठीक है। तो नेक्स्ट एक लास्ट एक नोट करके पॉइंट लिखिए, इसके ऊपर भी कई बार क्वेश्चन आ जाता है, ठीक है। कई बार क्या होता है कि आपके पास यहाँ पे कोई डेरिवेटिव गिवन होता है equal to function of x होता है, ठीक है। तो आपको ये पता है, जैसे मैं फॉर एग्जांपल यहाँ से समझाता हूँ, तो उस केस में जितने ऑर्डर का डेरिवेटिव हो उतने बार आप इंटीग्रेशन कर दो, आपको आपका आंसर मिल जाएगा। करेक्ट हो इतनी बात? चलिए मान लीजिए मेरे पास d cube y over d x cube is equal to x given है, ठीक है। मान लीजिए जे गिवन है, मुझे इसका सोल्यूशन निकालना है, ठीक है। तो सोल्यूशन कैसे निकालेंगे, सबसे पहले इंटीग्रेट कर देंगे, integrate with respect to x, integrate integration और जो डेरिवेटिव है राजे वो आपस में कैंसिल हो जाता है, ठीक है। तो जब भी हम इंटीग्रेट करेंगे एक डेरिवेटिव खत्म हो जाएगा, तीन की जगह पे अब क्या बचेगा, दो रहेगा, ठीक है, ऑन बोथ साइड, ठीक है। दूसरी साइड इंटीग्रेट x का क्या होता है, x square by two plus कोई कांस्टेंट ऐड हो जाएगा मेरा सी वन, ठीक है। फिर हम इसको इंटीग्रेट करेंगे राजी, integrate with respect to x on both side, right. तो एक डेरिवेटिव फिर मेरा कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। D y by d x equal to क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर का क्या होता है एक्स क्यूब बाई थ्री और टू था थ्री इंटू टू सी, और कांस्टेंट का क्या होता है भाई, एक्स ही होता है, ठीक है। अब सेकंड डेरिवेटिव का हम अनदर, अब देखो इसका इंटीग्रेशन करना था, ठीक है। सी वन का क्या हो जाएगा, सी वन एक्स, एक हमने कांस्टेंट ऐड करना ही होता है, ठीक है। नेक्स्ट अगेन फिर हम कर देंगे integrate with respect to x on both side, right. तो क्या हो जाएगा लास्ट में y आपका सोल्यूशन मिल जाएगा, that is your complete solution which is equal to x की power four by four, four into six is equal to twenty four, और सी वन एक्स का क्या हो जाएगा x square by two, c two का क्या हो जाएगा सी टू एक्स, लेकिन अनदर एक कांस्टेंट और ऐड हो जाएगा, ठीक है। तो ये तब है जब अगर आपके पास एक ही डिफरेंशियल कोएफिशिएंट गिवन हो और दूसरी साइड क्या हो, फंक्शन ऑफ एक्स हो, ठीक है। ऐसा एक क्वेश्चन एक gate में पूछा गया भाई सिविल में, उसको देख लेते हैं, ठीक है। समझ में आई बात। तो यहाँ पे भाई आप देख सकते हो d square y d x square minus twelve x square plus twenty four x minus twenty, ठीक है। तो सबसे पहले सॉरी इंटीग्रेट कर देंगे इसको, इंटीग्रेट विद रिस्पेक्ट टू बोलो एक्स ऑन बोथ साइड, तो d y by d x रह जाएगा, तो यहाँ पे क्या बचेगा माइनस ट्वेल्व एक्स की power three by three plus twenty four x square by two minus twenty x plus any constant c one. इसको सिंप्लीफाई कर लो भाई, फोर एक्स की power three plus twelve x square minus twenty x plus c one, ये है d y by d x, ठीक है। एक बार फिर इसको इंटीग्रेट कर देते हैं ना जी दोनों साइड, तो y last में बचेगा माइनस फोर एक्स की power four by four plus twelve x की power three by three minus twenty x square by two plus c one का क्या हो जाएगा सी वन एक्स, और अनदर सेकेंड इंटीग्रेशन का कांस्टेंट आपका ऐड हो जाएगा, ठीक है जी। बोलो अब इसको कैंसिल कर दो भाई, ये फोर पे जाएगा, ये टेन पे जाएगा, ठीक है। तो फाइनल जो y मेरे पास यहाँ पे आ रहा है तो मैं इसको यहाँ पे लिख लेता हूँ, y is equal to कितना आ जाएगा, माइनस एक्स की power four plus four x cube minus ten x square plus c one x plus c two, ठीक है। तो ये मेरे पास भाई लास्ट पे y की वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। तो अब जो मेरे पास कंडीशन गिवन है हम उस कंडीशन का यूज करेंगे और सी वन और सी टू की वैल्यू निकाल लेंगे। फिर आपको y की वैल्यू निकालनी है at x equal to one, ठीक है। तो x is equal to one, जब आपके पास सी वन सी टू आ गया, आपने x की जगह पे क्या पुट कर देना, वन पुट कर देना है, आपके पास y का आंसर आपको मिल जाएगा, राइट। अब जल्दी से जो बाउंड्री कंडीशन गिवन है उसका हम यूज करेंगे, उसका यूज करने के बाद हम क्या करेंगे, इसको फर्दर सिंप्लीफाई करेंगे। तो y is equal to minus x की power four plus four x cube minus ten x square plus c one plus c two. Calculation check करते रहना भाई, कई बार क्या होता है जल्दबाजी में मिस्टेक हो जाता है, ठीक है। तो जल्दी से भाई बाउंड्री कंडीशन क्या है पहली, जब x zero है y की वैल्यू कितनी है फाइव, तो पहली बाउंड्री कंडीशन का मैं यूज करूंगा। जब x zero है y five है, जे भी जीरो जीरो जीरो, तो इसका मतलब c one plus c two बचा मेरे पास is equal to five. Second क्या है, जब x दो है तो y मेरा ट्वेंटी वन है, तो twenty one is equal to minus two की power four plus four two की power three minus ten two square c one. यहाँ पे c one plus c two था भाई, चेक कर लो भाई, यहाँ पे मेरे ख्याल से सी वन इंटू एक्स था, यहाँ पे सी वन इंटू एक्स था, ठीक है। तो अगर सी वन इंटू एक्स था, इसका मतलब यहाँ पे सी वन की जो वैल्यू है वो तो मेरी जीरो हो जाएगी, सी वन जीरो हो जाएगी तो डायरेक्टली मुझे सी टू मिल जाएगा, ठीक है। तो पीछे चेक कर लेना भाई क्या था। तो यहाँ पे क्योंकि x की वैल्यू जीरो रखेंगे ना, तो जब x की वैल्यू जीरो है तो ये तो हट जाएगा, तो सी टू का वैल्यू मेरे पास आ जाएगा, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं, c one into x, x की जगह पे वैल्यू कितनी है two plus c of two, ठीक है। इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं भाई, कितना आ जाएगा twenty one that is equal to minus sixteen plus eight into thirty two minus forty plus two c one plus c two की वैल्यू कितनी आ गई थी भाई फाइव, ठीक है। तो कितना बचेगा, यहाँ से बचा माइनस एट माइनस एट और minus twenty four minus twenty four minus twenty four और five minus nineteen minus nineteen इधर जाके प्लस का हो जाएगा, तो two c one is equal to twenty one plus nineteen, तो कितना हो जाएगा भाई फोर्टी। तो सी वन की वैल्यू किसके इक्वल आ जाएगी, forty divide by two that is equal to twenty, ठीक है।
तो सी टू फाइव आ गया भाई और सी वन आपका ट्वेंटी आ गया, ठीक है। इसको हम यहाँ पे पुट कर देंगे, ठीक है। तो जल्दी से पुट करो भाई और बताओ जल्दी से कितना आ रहा है। जो भी वैल्यू आपने कैलकुलेट करनी है उसकी वैल्यू आप जल्दी से भाई कैलकुलेट करो और मेरे साथ मैच करिए, ठीक है जी। मेहनत करो, मेहनत आपको कामयाबी की तरफ जरूर लेके जाएगी, ठीक है। टाइम पास नहीं करना है, कंसेप्ट को समझ कर ही आपने सॉल्व करना है। तो y की वैल्यू कितनी आ जाएगी, x की power four plus four x cube minus ten x square plus c one है ट्वेंटी एक्स प्लस फाइव। अब क्या करना है, x is equal to one पे y की वैल्यू निकालनी है भाई, माइनस वन की power four plus four minus ten one square plus twenty into one plus five. तो सॉल्व करिए जी, minus one plus four minus ten plus twenty plus five, ठीक है। सिंप्लीफाई करो भाई, पहले पॉजिटिव वाले जोड़ लो, twenty four twenty nine, twenty nine minus कितना होगा भाई अलेवन, तो आंसर कितना आ गया एटीन, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा that is eighteen. Clear? I hope भाई आपको पूरा का पूरा Differential इक्वेशन समझ में आया होगा। तो Differential इक्वेशन अगर मैं gate की बात करूं that is very very important है। इसको अच्छे से भाई दो चार कंसेप्ट ही हैं इसके अंदर, अगर वो आपके क्लियर हैं तो आपका पूरा Differential इक्वेशन आपका क्लियर है। क्लियर हुई इतनी बात? तो आज इस लेक्चर में आपका जो Differential इक्वेशन है वो कंप्लीट हो गया है। I hope आपको ये पूरे के पूरे जो लेक्चर हैं वो समझ में आए होंगे। अगर फिर भी कोई इसके अंदर डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट, thank you.